तो आप लोग सोच रहे कि मेरे पाइ स्टाइटोस्कोप कहां से आया वैसे मुझे बढ़ा कोई नीस हो तो फिर भी मैं आपको कहा नी बताता हूं कहां से आया तो मैं गया डॉक्टर के पास कि डॉक्टर साहब मुझे एक बीमारी है मैं कोई बी इंटर्सिंग चीज दिखता हूं तो मुझे उसे उपें करने का मन करने लगता है तो डॉक्टर बोले तुम मेरे पास क्यों आया हो मैं इसका क्या करूं मेरे पास का इलाज नहीं है तो मैंने कहां मैं आपसे इलाज करवाने नहीं आया हूं मैं तो आपका श्थाटोस्कोप चिनने आया हूं और मैं उसे चिन के लिए आया तो इस तरीके से मेरे पास आगए श्थाटोस्कोप ताकि मैं बना पाऊँ इसका वाच्सिंसाइड वीडियो तो आदके सुरे में हम लोग इस तरीके अपन करके देखने वाले आपके इसके लिए आपके प्रें काह वाला है दोस्तों वीडियो में आके बढ़ेने से पहले मैं आपको बहुत थे मस आपके बारे में बता चाहता हूं जिसका नाम है रमी सरकल जिसमें आप लोग खेल के सिंपली रियल कैस्ट जी सकते हैं इसमें रमी सीखना खेलना बहुत ही आसान साथ पहली बार जिसके करने पाइब को मिल जाएका सौब परसंट वलकम बोनस और दोस्तों आप लोग स्क्रीम पर देख सकते हैं कि से खेलना ज साथ का ट्रजिक्षा करने में काफी ज्यादा सेक्योर्ड हैं तो है कितनी ऐमेजिंग बात तो बहुत सारी लोगगों हैं रमी में खेलना है और जीक्नich तरह के देता है और याकिन माण आपको भी अधर में खेलने मीचे कई और बहुत मजा आएगा और मैं एकस के लिग य आएसे करते हैं और इसके पार्ट भी दिखा देता हूं कि कॉन कॉन से पार्ट है तो सबसे ब्रहए तो इसके उपर का हिस्सा जहां पर एयर टूब है और यह एयर पीस है यहां पर आगे लगी हुई है एक प्लास्टिक डिस्क तो अभी मैं आपको बताता हूं कि यह वर्क कैसे करता है तो जब हमें हाई फ्रेकेंसी की सुनना होता है जैसे कि दिल की धड़कन तो इसके इस वाले सीरो को प्रेशन के पास इस तरीके से लगा देते हैं एक प्लास्टिक डिस्क लगी हो यह इसे वायब्रेट होने लगती है और इसे एक प्रेक के प्रेशन के लाए डिकवेंसी का सूंनरा होता है तो वह झुछ सिरे का यूज करता है वह स्पार को घूमा देता है गूमाने के बाद इसे वह स्कीन के पास ले जाता है जहां पर सुनना हो तो जो इसकीन है इसके डाइरेक्ट प्रेसर वेव क्लिए करती है जो कि इस होलो टूब के चाहिए हो श्रीय में दॉक्टर के एक सबसे जादा यह अकॉस्टिक वाले ही यूज किया राते हैं बहुत ही मस्चीद है वाकाई में तो चले आप इसे ओपेंग करके देखी लेते हैं बहुत इंदेजार हो गया और हां अगर किसी को लेना है तो भाई इसकी लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्स में दे द इयरफोंस में होता है और सिंपली एक हॉलो खाली टूबिंग ही है तो अभी मैं आपको यहां से निकाल के दिखाता हूं इसे निकालने में भाई बहुत ताकत लगने वाली है ओ तिल्की खाली आथ खाली की जोट पड़ेगी हो भी यहां प्लास निकलना पड़ेगा तो ब हम लिए और कट जारे कट जारी कर गया इसे एसे निकले की कोसिशचा करें तो अब आपने दिखना देंगो है कुछ नहीं पास इतनी प्लास्टिक की टूबिंग निकली और यह एरपीस निकले और यह इंग हो यह स्तिल का फ्रेम निकला कुछ नहीं है बस खाली पाइप है कुछ भी नहीं सिंपल यह खाली पाइप इस तरीके से जुड़ा हुआ है एक फ्रेम में और यही कान में फिक्ट हो जाता है है ना और बाकी का हिस्सा आप लग देख लो सिर्फ यह बचा हुआ है तो भाई आपको क्या रहता है सिर्फ इतने स्थेटोस्कोप से कोई आवास स और यहां करने संथा घय से आगए यहां पर और यह कान पर की अब जो दिल की आवाज atac बदेख झालने वाल उब तो इससे पोछब और इस ए मैं जेंगे फोच्छल फ़ाइघा अलग है और यहां पर सिर्फ और सिर्फ एकान भाईप शानी है खाली आप कुछ नहीं इसके के अंदर है ना तो अब देखो इतना साही बचा है हमारा यह सैथोस्कोप का आगे का चेस्ट पीस अच्छा कि आपको यहां पर पार्ट दिख रहा है जब मैं इसे मुव करूंगा तो यहां पर खोल आ जाएगा यह देखो खोल आ गया ना फिर मुव किया यह बंद हो गया त देखो यह इसका प्लास्टिक का हिस्सा किस तरीके से निकल आया है जाटर मॉर्फेन का नाम दिख रहा होगा यहां पर ठीक है और यह देखो इसका कुछ नहीं है यहां पर इसके डाफॉर्म में कुछ भी नहीं है सिंपली बस एक होल ही है तो यह दो आपको मैंने पीछे स नहीं है सिंपली एक होल है जो कि इस होल के थुरू पाइप तक गया है यानि कि सिर्फ बस यह होल होता है इसके अंदर और सामने लगी होते प्लास्टिक की रिस्क और मैं अगर इसे भी निकाल दू तो यहां पर कुछ नहीं बचा है यह दो आपको यहां पर वही होल दिख देखते थे दिखे को हैं यह यह थो इतना हिस्सा और फार यह थो भांवर पर आपको दिख रहा होगा यह दो यहां बखा यह सामने आकर निकला है तो कितना सिंपल ना स्टैट्र तॉसकोप तो यह स्टैट्र को कि पूर अज बाकि का अब ने वाट्यों को लाइव एक और झाल झाल